नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिया। जब से देश के प्रधानमंत्री मोदी यहां पर lakshadweep दौरे पर गए हैं, उसके बाद से आखिरकार lakshadweep को लेकर इतनी सियासत क्यों तेज हो गई? बताते आपको चलें कि यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री मोदी lakshadweep गए थे। वहां उनकी कुछ फोटोज जो हैं वो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई। वायरल होने के बाद यहाँ पर काफी कुछ लोगों ने बहुत से कमेंट्स भी कसे और विपक्षी पार्टियों ने भी यहाँ पर तंज कसना शुरू कर दिया था। बताते चलें कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने यहाँ तक ये बात कही थी कि देश के प्रधानमंत्री के पास मणिपुर जाने का वक्त नहीं है, जहां मणिपुर हिंसा की आग में जल रहा है, लेकिन lakshadweep जाकर फोटोशूट कराने का समय है। खैर छोड़िए, वो एक अलग बात, लेकिन दूसरी तरफ lakshadweep को लेकर यहाँ BoycotMaldives lakshadweep, इस तरीके की ये चीजें आखिरकार क्यों ट्रेंड कर रही हैं? आपको बता दें कि यहाँ पर भारत के खिलाफ जो जहर मोहम्मद मुइज्जू उगलते थे वह अब उनकी कुर्सी के लिए घातक हो सकता है। भारत के लोग जब किसी चीज को बायकॉट करते हैं तो इसका असर दूर तक महसूस होता है, चाहे वह चीन का सामान हो या अब मालदीव का टूरिज्म हो। मालदीव भारत का पड़ोसी है, लेकिन अब यहाँ राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू सत्ता में आ गए हैं। मुइज्जू ने भारत विरोध के जरिए सत्ता हासिल की है। उनके नेता भी सुबह शाम भारत विरोध कर राम अलाप आते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने एक ऐसे नेता को चैलेंज कर दिया जिसकी हैसियत ग्लोबल लीडर की है। अब इस कारण मालदीव की नई सरकार पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं, क्योंकि विपक्षी दल उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की मांग कर रहा है। मालदीव में संसदीय अल्पसंख्यक नेता अली अजीम ने सोमवार को पीएम मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी मामले में मुइज्जू सरकार को घेरा। उन्होंने राष्ट्रपति मोहम्मद को हटाने के लिए कदम उठाने का आह्वान किया है। इसके लिए उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव लाने की भी मांग की है। इसी बीच आपको बता दें कि वह द डेमोक्रेट पार्टी के सांसद हैं, जिसके नेता पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद हैं। उन्होंने एक्स पर लिखा, हम द डेमोक्रेट देश की विदेश नीति की स्थिरता को बनाए रखने और किसी भी पड़ोसी देश को अलग-अलग रुक-, अ, करने से रोकने के लिए समर्पित है। इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ पर मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद के मंत्रियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के lakshadweep जाने पर आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल किया था।
अपमानजनक टिप्पणी के बाद भारत के लोगों की ओर से कड़ी प्रतिक्रिया दी गई। इसे देखते हुए मालदीव बैकफुट पर आ गया। राष्ट्रपति मुइज्जू ने तीन मंत्रियों को सस्पेंड तक कर दिया और मालदीव की मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार युवा मंत्रालय में उप मंत्री मालशा शरीफ, मरियम शिउना और अब्दुल्ला महजूम माजिद को सस्पेंड कर दिया। इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ पर भारत से पंगा लेकर बुरे तरीके से फंस गए हैं मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू। और यहाँ दूसरी तरफ मालदीव के तीनों मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया क्योंकि वो भारत के खिलाफ जहर उगलते नजर आ रहे थे। आखिरकार क्यों यहाँ पर देखा जा रहा है कि जब से देश के प्रधानमंत्री मोदी lakshadweep मालदीव यहाँ पर गए, उसके बाद से यहाँ पर सियासत और भी ज्यादा तेज हो गई है। क्या यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री मोदी को क्या मालदीव या lakshadweep के दौरे पर नहीं जाना चाहिए था? क्या कहना है आपका इस रिपोर्ट पर कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।